Hello students, Devendra academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको कक्षा पाँचवीं के सप्ताह चार का अभ्यास टेस्ट पेपर लेकर आया हूं। तो मैं आपको पूरा अभ्यास पेपर सॉल्व करके बता दूंगा, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए और पूरा अपना अभ्यास पेपर कर लीजिए। तो सबसे पहले हम एक एक विषय को लेकर चलेंगे। सबसे पहले देखिए इस फ्रंट पेज पर आपको अपना नाम डालना है, विद्यार्थी के नाम की जगह पर शाला का नाम, आपको अपना स्कूल का नाम डालना है, विकास खंड और जिला, ये सब आपको अपने से भर लेना है, ठीक है। इसके आगे मैं आपको डायरेक्ट क्वेश्चन की ओर ले चलता हूँ। देखिए सबसे पहले हम हिंदी विषय की बात करेंगे, हिंदी विषय का पेपर देखेंगे। तो हिंदी विषय में देखिए हिंदी में क्या है, हिंदी विषय की बात करेंगे तो हिंदी में जब हम एक एक क्वेश्चन की ओर चलेंगे तो देखिए प्रश्न के नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर सही उत्तर की तालिका में लिखिए। तो सही उत्तर भरना हमें, है ना। तो पहला क्वेश्चन देखिए, दी गई सूचना के आधार पर बताइए कि दी गई सूचना के आधार पर बताइए कि झूले का टिकट शुल्क किन दो वस्तुओं की कीमत के बराबर है। तो इसका आंसर क्या होगा, ए वाला आंसर इसका सही हो जाएगा, समोसा और गुब्बारा। दूसरा क्वेश्चन देखिए, मेले में बिक रही उन दो वस्तुओं के नाम बताइए जिनकी कीमत दस रुपये है। मेले में बिक रही उन वस्तुओं के नाम बताना जिनकी कीमत दस रुपये है। तो इसका ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, मतलब ए में मतलब पहला और तीसरा। पहला क्या है खिलौना और तीसरा क्या है गुब्बारा। तो खिलौना और गुब्बारा दो ऐसी वस्तुएं हैं जिनकी मेले में कितनी कीमत थी, दस रुपये। तो ए वाला आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तीसरा क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट देखिए क्या दिया गया है, निर्देश दिया गया है, निर्देश को ध्यान से पढ़िए। निम्नलिखित तालिका को देखकर दिए गए प्रश्न के नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर सही उत्तर की तालिका में लिखिए। तो ये तालिका दी गई है, इसमें से हमें क्या करना है, इसमें से हमें इन आंसर को देना है, ठीक है। तो कौन सा फल तीन से अधिक लोगों को पसंद है, कौन सा फल तीन से अधिक लोगों को पसंद है, तो देख लो इस तालिका में देख लो। तो कौन सा फल है, देखो तपस्या को आम पसंद है, शबनम को भी आम पसंद है, सलीम को भी आम पसंद है, रश्मि को भी आम पसंद है, तो चार लोग हो गए। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, आम। आम इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चौथा वाला क्वेश्चन देखिए। चौथे वाला क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, तपस्या की तरह तपस्या की तरह आम और अमरूद किन दो बच्चों को पसंद हैं। तपस्या की तरह आम और अमरूद किन दो बच्चों को पसंद है। तो इसमें क्या आ जाएगा इसका आंसर, शबनम और रश्मि। सी वाला आंसर सही हो जाएगा, शबनम और रश्मि को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पांचवा, कौन सा फल सबसे अधिक पसंद किया गया, कौन सा फल सबसे अधिक पसंद किया गया। तो इसका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, आम और अमरूद। आम और अमरूद सबसे ज़्यादा पसंद किया गया है। कौन सा फल सबसे कम पसंद किया गया, कौन सा फल सबसे पसंद किया गया, तो इसका हो जाएगा नाशपाती। डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सातवां क्वेश्चन देखिए, सबसे अधिक बीज किस फल में होते हैं, सबसे अधिक बीज किस फल में होते हैं, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा डी। डी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा।
अमरूद में। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आठवां क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट देखिए, निर्देश दिया गया है, पहले निर्देश को पढ़ लें। निम्नलिखित पोस्टर को देखकर प्रश्न के नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर सही उत्तर ता, को तालिका में लिखिए। तो ये पोस्टर दिया गया है, हमें इसमें से इसको देखना है और अच्छे समझना है, फिर हमें नीचे दिए गए क्वेश्चनों के आंसर देने हैं। तो नीचे देखिए, आठवां नंबर का क्वेश्चन देखिए, धमाका चाय, धमाका चाय में कौन सी जड़ी बूटियाँ मिली हैं? धमाका चाय में कौन सी जड़ी बूटियाँ मिली हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा मुलेठी और दालचीनी। आठवां आंसर, आठ, आठवीं का चौथा वाला डी वाला आपका सही आंसर हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन देखिए, लाजवाब शब्द में उपसर्ग है। लाजवाब शब्द में उपसर्ग है। देखिए मैंने बताया था लाजवाब जो शब्द उपसर्ग क्या होते हैं, वे शब्दांश जो किसी शब्द के आगे जोड़े जाते हैं उन्हें हम उपसर्ग कहते हैं। तो लाजवाब में उपसर्ग क्या होगा, ला उपसर्ग होगा, है ना। तो इसका बी वाला आंसर इसका सही हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आंसर। दसवां क्वेश्चन देखिए, चाय के पौधे का कौन सा हिस्सा चाय बनाने में उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, पत्तियाँ। तो पत्ती सी वाला आंसर इसका सही हो जाएगा। अब ये हमने हिंदी का सॉल्व कर लिया। अब इसी प्रकार हम पर्यावरण का भी सॉल्व करेंगे। तो देखिए अब हम पर्यावरण के पेपर की ओर चलते हैं। तो पर्यावरण में देखिए पहले निर्देश दिए गए हैं, उनको ध्यान से पढ़ लें। पर्यावरण में प्रश्न के नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर सही उत्तर को तालिका में लिखिए। तो इसमें भी हमें सही उत्तर चुनना है, फिर लास्ट में तालिका में हमें भर देना है। तो पहला क्वेश्चन देखिए, मोहन एक किसान है, उसके खेत में लगी बाजरे की फसल पक कर तैयार हो गई है। बाजरे की बाली से दाना अलग करने के लिए मोहन इनमें से किसका उपयोग करेगा? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी वाला आंसर सही हो जाएगा, सूपा पत्थर, सूपा पत्थर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दूसरा वाला क्वेश्चन देखिए, दूसरा वाला क्वेश्चन देखिए, हमारे अच्छे स्वास्थ्य और आवास के लिए कौन सा स्थान उपयुक्त है? हमारे अच्छे स्वास्थ्य और आवास के लिए कौन सा स्थान उपयुक्त है? तो इसका बी वाला आंसर सही हो जाएगा, जहां आसपास पेड़ होते हैं। तीसरा क्वेश्चन देखिए, बर्फीले पहाड़ों पर चढ़ते समय पर्वतारोहियों को विटामिन सी और आयरन की गोलियों के साथ गर्मा गर्म चॉकलेट वाला दूध नाश्ते में दिया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, घबराहट से बचने के लिए। चौथा क्वेश्चन देखिए, दिए गए चित्र, दिए गए चित्र गेहूं की खेत से रसोई तक की यात्रा दिखा रहे हैं, इनकी यात्रा का सही क्रम कौन सा होगा? तो इसकी यात्रा का सही क्रम कौन सा होगा? तो चौथे वाले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बी, बी वाला आंसर इसका सही हो जाएगा, दा बा आ ई सा। पांचवा क्वेश्चन देखिए, मान लो तुम्हें पहाड़ पर एक टेंट में दो दिन तक अकेले रहना है तो तुम कौन से समूह की चीज़ें अपने साथ लेकर जाओगे? तो इसका आंसर हो जाएगा डी। डी इसका आंसर हो जाएगा स्लीपिंग बैग, गर्म कपड़े, सूखा खाना। ठीक है, छठवां वाला क्वेश्चन देखिए, पर्वतारोहण के समय अगर आप रास्ता भूल जाएं और आपके साथी भी दिखाई ना दे रहे हों तो उस स्थिति में आप इनमें से क्या नहीं करेंगे? तो हमें क्या नहीं करना है? जोर जोर से रोएंगे नहीं, हम जोर जोर से रोएंगे नहीं। ठीक है, तो ये वाला हमें जोर जोर से रोना नहीं है, तो ये वाला आंसर इसका सही हो जाएगा। सातवां देखिए, हमारे देश में नई फसल आने की खुशी में अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग त्यौहार मनाए जाते हैं। फसल से संबंधित त्योहारों का समूह इनमें से कौन सा है? तो सातवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा होली, ईद, गुड फ्राइडे, ये हो जाएगा इसका सही आंसर। अब हम आठवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए आठवां क्या क्वेश्चन क्या बोल रहा है, डॉक्टर कहते हैं कि छोटे बच्चों के लिए गाय का दूध बहुत गुणकारी होता है। वे ऐसा कहते हैं क्योंकि गाय का दूध अन्य पशुओं के दूध की अपेक्षा खाली स्थान होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा डी, वसायुक्त होता है। अन्य पशुओं के दूध की अपेक्षा ज़्यादा वसायुक्त होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। नौवां क्वेश्चन देखिए, चित्र में दिखाई दे रहे लोग कौन सा चुनौतीपूर्ण कार्य कर रहे हैं? कौन सा चुनौतीपूर्ण कार्य कर रहे हैं? देखिए चित्र में और बताइए कौन सा कर रहे हैं। तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? बी, पर्वतारोहण कर रहे हैं, पर्वत पर चढ़ रहे हैं। अब देखिए दसवें क्वेश्चन देखिए, दिए गए चित्र में कौन सा बीज अंकुरित नहीं हुआ है? दिए गए चित्र में कौन सा बीज अंकुरित नहीं हुआ है? तो इसका हो जाएगा सी। चित्र में देखकर बताना है तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, है ना, बीज क्रमांक तीन। नेक्स्ट देखिए, अब देखिए हमने पर्यावरण का भी पेपर सॉल्व कर लिया, अब हम गणित के पेपर की ओर बढ़ते हैं। तो गणित के पेपर देख लीजिए, ध्यान से कर लीजिए इसको भी। प्रश्न के नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर सही उत्तर को तालिका में लिखिए। तो इसमें भी हमें तालिका जो बनी हुई है देख लीजिए ध्यान से, चित्रालेख को ध्यान से देखिए और उत्तर दीजिए। तो इसको चित्र को, इस तालिका को ध्यान से देखना है और फिर हमें आंसर देना है। तो सबसे पहले देखिए इसमें फूलों का, फलों का एक बगीचा बना हुआ है, इसमें फल लिखे हुए हैं, साथ में उनके पेड़ों की संख्या लिखी हुई है बाजू में। तो इनको हमें देखना है और इस आंसर को देना है। तो देखिए अब क्वेश्चन पूछा गया है, फलों के बगीचे में आम के कितने पेड़ हैं। अब देखिए इस बगीचे में देखिए ध्यान से, इस बगीचे में देखिए और आम के पेड़ बताइए कितने हैं। तो आम के सामने कितने पेड़ बने हुए हैं? आम के सामने चार पेड़ बने हुए हैं। तो चार, चौथा वाला आंसर ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। कहाँ लिखे हैं चार? ये डी वाला ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन देखिए, संख्या साठ सौ पचास का संख्या नाम है। साठ सौ पचास का संख्या नाम क्या है? तो इसका पता है अब क्या है, लिखा है ना छः हज़ार पचास, तो छः हज़ार पचास इसका आंसर सही हो जाएगा। उसको हम साठ सौ पचास ही पढ़ते हैं, लेकिन छः हज़ार पचास ये सही है, तो छः हज़ार पचास हो जाएगा इसका सही। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा वाला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी संख्या चार हज़ार चवालीस है? निम्न में से कौन सी संख्या चार हज़ार चवालीस है? तो कहाँ पे लिखी चार हज़ार चवालीस? ये लिखी बी वाले ऑप्शन में, तो बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा चार हज़ार चवालीस। गुल्ली के पास तीन कार्ड हैं, गुल्ली के पास तीन कार्ड हैं, इन देखिए ना कार्ड लिखिए, एक छः आठ सात, ये तीन कार्ड हैं गुल्ली के पास। तो इन सभी कार्डों का उपयोग करते हुए वह तीन अंकों वाली कौन सी सबसे बड़ी संख्या बना सकती है? तो देखिए जब हम बड़ी संख्या बनाते हैं तो सबसे बड़ा जो अंक होता है उसको हम सबसे आगे लिख देते हैं, मतलब बढ़ते क्रम में अंकों को जमा देते हैं तो सबसे बड़ी संख्या बन जाती है। तो देख लीजिए, अब इसमें हम देख लीजिए क्या है, छः आठ सात है, तो सबसे पहले आठ लिख दो, उसके बाद सात लिख दो, उसके बाद छः लिख दो, तो सबसे बड़ी संख्या बन जाएगी, है ना। तो कहाँ लिखा है इस तरीके का? बी वाले ऑप्शन में, तो बी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ये वाला आंसर आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए पांचवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। संख्या 208 को इस तरह भी लिखा जा सकता है, किस तरह लिखा जा सकता है 208 को? 200 प्लस आठ, जी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, पांचवें का ए वाला। अब छठवां देखिए, छठवें क्वेश्चन का क्वेश्चन को देखिए ध्यान से। इस मोबाइल फ़ोन की कीमत कितने रुपए है? इस मोबाइल फ़ोन की कीमत कितने रुपए है? तो बताइए, वो लिखा है उसमें पाँच हज़ार उनहत्तर। तो कहाँ लिखा पाँच हज़ार उनहत्तर? पाँच हज़ार उनहत्तर कहाँ लिखा पाँच हज़ार उनहत्तर? बी वाले ऑप्शन में लिखा है, तो बी वाला ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन देखिए, दिए गए चेक में अंकों में क्या राशि लिखी है? तो इसमें चेक दिख रहा है ना, इसमें बताइए अंकों में क्या राशि लिखी है। तो बताइए इसमें क्या लिखा, कित, कि, कितने लिखे हैं अंकों में, कितनी राशि लिखी है? दो हज़ार आठ सौ, दो हज़ार आठ सौ लिखा ना ये अंकों में, अंकों में क्या राशि लिखी जाएगी, मतलब ये शब्दों में लिखा है दो हज़ार आठ सौ। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि इसको अंकों में कैसे लिखा जाएगा, तो दो हज़ार आठ सौ, तो कहाँ है दो हज़ार आठ सौ? ये लिखा है दो हज़ार आठ सौ, दो हज़ार आठ रुपये, दो हज़ार आठ सौ नहीं दो हज़ार आठ रुपये। तो दो हज़ार आठ कहाँ लिखा? डी वाले ऑप्शन में, तो डी वाला ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा। आठवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आठवां क्वेश्चन देखिए, एक फुटबॉल स्टेडियम में, एक फुटबॉल स्टेडियम में 8300 लोगों के बैठने की क्षमता है, परंतु हर चौथी सीट पर लोगों को बैठाने के निर्देश प्राप्त हुए हैं। इस निर्देश के अनुरूप अब कितने लोगों को स्टेडियम में प्रवेश दिया जा सकता है? तो कितने लोगों को स्टेडियम में प्रवेश दिया जा सकता है? तो इसका आंसर सही हो जाएगा कौन सा?
इसका ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, दो हज़ार पचहत्तर। नौवा क्वेश्चन देखिए, एक दुकान में दो सौ चौहत्तर रुपये कीमत वाली, तीन सौ चौरान चौरासी रुपये कीमत वाली, एक सौ पचास पच्चीस रुपये कीमत वाली और तीन सौ छियानवे कीमत वाली कुछ पुस्तकें हैं। वाहिद पाँच वाहिद पाँच सौ रुपये लेकर बाजार गया। इनमें से अलग अलग प्रकार की कौन कौन सी पुस्तकें वह खरीद सकता है? तो बताइए कौन कौन सी पुस्तकें खरीद सकता है वह? तो नौ का डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, दो सौ चौहत्तर वाली और एक सौ पच्चीस वाली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दसवां क्वेश्चन, चौबीस दो हज़ार आठ सौ तीन भागे चौदह को हल करते हुए एक बच्ची ने नीचे दिए अनुसार हल लिखा। दिए गए खाली बॉक्स में कौन सी संख्याएं आएंगी? तो इस खाली बॉक्स में कौन सी संख्याएं आएंगी? तो सीधा उसका चौदह का भाग देखिए, भागफल लिख देना है, तो बस आंसर आ जाएगा। तो इतना तो आप कर ही सकते हैं। तो बताइए आप कि दसवीं में कौन सा भरा आएगा? तो दसवीं में ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, दो सौ, दो सौ आएगा उसमें। ठीक है, इस पर, इस तरीके से आपको लिखना है। सॉरी दो सौ नहीं आएगा इसमें, आप कर सकते हैं ना इस तरीके से। ठीक है, तो इस तरीके से आपको करना है, दो सौ आ जाएगा इसका आंसर। तो इस तरीके से आप लोग पूरा पेपर हल कर सकते हैं और इसको ध्यान से कर लीजिए। और अगर आपने में हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अधिक से अधिक दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि वो भी आप, आपकी तरह वो भी इस पेपर को हल कर सकें। ठीक है।